Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बात करेंगे बिहार पुलिस रिक्रूटमेंट 2023 के बारे में। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए हम फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम बिहार पुलिस रिक्रूटमेंट डिटेल्स के बारे में जानेंगे। तो हमारा जॉब लोकेशन बिहार रखा गया है। जॉब टाइप की अगर हम बात करें तो गवर्नमेंट जॉब होने वाली है। जॉब कैटेगरी की अगर हम बात करें तो पुलिस जॉब रखा गया है। नेम ऑफ रिक्रूटमेंट की अगर हम बात करें तो बिहार पुलिस रिक्रूटमेंट 2023 रखा गया है। नेम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की अगर हम बात करें तो Bihar police government of Bihar रखा गया है। नंबर ऑफ वैकेंसीज की अगर हम बात करें तो 8000 के आसपास हमें देखने को मिल सकती है। एप्लीकेशन मोड की अगर हम बात करें तो हमारा एप्लीकेशन मोड ऑनलाइन रखा गया है। अगर हम एजुकेशन की बात करें, क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें तो हमारा कांस्टेबल पोस्ट के लिए बारहवीं पास होना अनिवार्य है। अगर हम सब इंस्पेक्टर की बात करें तो सब इंस्पेक्टर के लिए आपको ग्रेजुएशन या ट्वेल्व पास होना अनिवार्य है। S C S T candidate के लिए ट्वेल्व पास होना अनिवार्य है। अगर हम एज लिमिट की बात करें फॉर कांस्टेबल पोस्ट के लिए तो हमारा मिनिमम एज लिमिट 18 इयर्स रखा गया है। मैक्सिमम एज लिमिट 25 इयर्स रखा गया है। अगर हम अगर हम सब इंस्पेक्टर की बात करें, एसआई की अगर हम बात करें तो हमारा मिनिमम एज लिमिट 20 इयर्स रखा गया है। मैक्सिमम एज लिमिट 37 इयर्स रखा गया है। अगर हम age relaxation for constable post के लिए बात करें तो हमारा EC EBC male candidate के लिए तो 27 इयर्स रखा गया है। General EC EBC female candidate के लिए twenty year twenty eight years रखा गया है। एससी कैंडिडेट के लिए 30 इयर्स रखा गया है। एसटी कैंडिडेट के लिए 30 इयर्स रखा गया है। बिहार होम गार्ड्स के लिए 30 इयर्स रखा गया है। एज रिलैक्सेशन के लिए अगर हम सब इंस्पेक्टर की बात करें तो बीसी ओबीसी मेल कैंडिडेट के लिए 40 इयर्स रखा गया है। बीसी ओबीसी फीमेल कैंडिडेट के लिए 40 इयर्स रखा गया है। एससी एसटी मेल कैंडिडेट के लिए 42 इयर्स रखा गया है। एससी एसटी फीमेल कैंडिडेट्स के लिए 42 इयर्स रखा गया है। अगर हम फिजिकल मेजरमेंट की बात करें तो हमारा जनरल कैंडिडेट के लिए मेल कैंडिडेट के लिए 165 सेंटीमीटर रखा गया है। फीमेल कैंडिडेट के लिए 155 सेंटीमीटर रखा गया है। बीसी कैंडिडेट्स के लिए 162 फॉर मेल के लिए रखा गया है। फीमेल के लिए 155 सेंटीमीटर रखा गया है। एससी एसटी की अगर हम बात करें तो 160 मेल कैंडिडेट के लिए 155 फीमेल कैंडिडेट के लिए रखा गया है। गोरखा बटालियन की अगर हम बात करें तो 158 मेल कैंडिडेट के लिए 155 फीमेल कैंडिडेट के लिए रखा गया है। अगर हम chest only for man candidate की बात करें तो जनरल कैंडिडेट के लिए 81 से 86 सेंटीमीटर तक रखा गया है। S C S T candidate के लिए 79 से 84 सेंटीमीटर तक रखा गया है। गोरखा बटालियन के लिए 79 सेंटीमीटर से 84 सेंटीमीटर तक रखा गया है। अगर हम रनिंग की बात करें for all category women candidate one kilometre in eight minute constable के लिए रखा गया है। अगर हम हाई जंप की बात करें for all candidate in male category के लिए मिनिमम थ्री फीट सिक्स इंच रखा गया है। फॉर ऑल कैटेगरी वोमेन के लिए मिनिमम टू फीट सिक्स इंच रखा गया है। अगर हम लॉन्ग जंप की बात करें for all category male candidate के लिए मिनिमम टेन फीट रखा गया है। अगर वोमेन की बात की जाए तो मिनिमम सेवन फीट रखा गया है। अगर हम सब इंस्पेक्टर दौड़ की बात करें तो फॉर मेल कैंडिडेट के लिए 1.6 किलोमीटर सिक्स मिनट में रखा गया है। फॉर फीमेल कैंडिडेट के लिए वन किलोमीटर सिक्स मिनट में रखा गया है। अगर हम हाई जंप की बात करें तो मेल कैंडिडेट के लिए फोर फीट रखा गया है, फीमेल कैंडिडेट के लिए थ्री फीट रखा गया है। अगर हम एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो कांस्टेबल के लिए unreserved category BC and EBC के लिए चार सौ पचास रुपये रखा गया है। एससी एसटी कैंडिडेट के लिए एक सौ बारह रुपये रखा गया है। अगर हम सब इंस्पेक्टर की बात करें तो जनरल कैटेगरी कैंडिडेट के लिए सात सौ रुपये रखा गया है। BC EBC category candidate के लिए चार सौ रुपये रखा गया है। एससी एसटी कैंडिडेट के लिए भी चार सौ रुपये रखा गया है। ई चालान, debit card, credit card, bank, आप किसी भी माध्यम से अपना फीस पे कर पाएंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।